दोस्तों, मैं शिवम स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shivam tutorial में। दोस्तों, जो भी लोग IGIMS Patna में Bsc nursing, BPT, GNM जैसे कोर्स में एडमिशन के लिए अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट किए थे, तो उन सारे लोग का Merit list है वो जारी हो गया है और आपका काउंसलिंग का शेड्यूल है वो भी जारी कर दिया गया है। आप देख सकते हैं Merit list में जिनका भी नाम है उन सारे लोग को काउंसलिंग में बुलाया गया है। यहाँ पे लिखा है eligible to attend first counselling, इसका मतलब है कि आपको पहला राउंड काउंसलिंग में जाना है। उसके बाद आप देख सकते हैं जिनका भी डॉक्यूमेंट मिसिंग था उन सारे को लिखा गया है कि आपका ये डॉक्यूमेंट है वो मिसिंग है, तो वो सारे आप देख लेंगे जिनके भी नाम के सामने अगर आपको एलिजिबल लिखा हुआ है और फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में बुलाया गया है तो आप सारे लोग को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। आपके नाम के सामने अगर किसी भी तरह का कोई डिफिशियंसी है तो वो आप क्लियर करवा लीजिए। उसके बाद में अगर आपके नाम के आगे नॉट एलिजिबल लिखा हुआ है तो आप एलिजिबल नहीं है। तो बहुत सारे स्टूडेंट के आगे लिखा हुआ है not eligible, please see notification for next round of counselling, इसका मतलब है कि उन्हें वेट करना है नेक्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए। तो आप फिलहाल जिनका भी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है वो सारे लोग काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें अगर आपको एडमिशन लेना है तो। कुछ लोग का फॉर्म है वो भी रिजेक्ट कर दिया गया है, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं लिख दिया गया है फॉर्म रिजेक्टेड। आप अपना नाम है वो यहाँ पे देख लेंगे। दोस्तों Counselling Schedule के बारे में बात करें तो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का जो शेड्यूल है इसमें आप देख सकते हैं जो डेट दिया गया है, जिनका भी मेरिट सीरियल में एक से पचास तक में आपका नाम है तो उनको उन्नीस तारीख को जाना है काउंसलिंग के लिए। उसके बाद जिनका इक्यावन से सौ के बीच में नाम है उनको बीस को जाना है और बाद एक सौ एक से डेढ़ सौ के बीच जिनका नाम है उनको इक्कीस तारीख को जाना है। इसके अलावा जिनको एक सौ इक्यावन से दो सौ अठारह के बीच नाम है उनको बाईस सितंबर को काउंसलिंग के लिए जाना है। काउंसलिंग आपका ऑडिटोरियम हॉल IGIMS Patna के कैंपस में होगा। दोस्तों काउंसलिंग साढ़े दस बजे से शुरू हो जाएगी, तो आपको समय से थोड़ा पहले है वो पहुंच जाना है। दोस्तों यहाँ पे क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है वो बताया गया है, तो आपको बता दें कि जो Bsc nursing और GNM का कोर्स है इसमें पचास परसेंटाइल रखा गया है वो जनरल का, और जो एससी एसटी और ओबीसी में होंगे उनका क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है वो फोर्टी परसेंटाइल रखा गया है। दोस्तों इसके अलावा जो भी कोर्स है उसमें मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया रखा गया है वो एससी एसटी वाले का थर्टी टू परसेंटाइल है, ईबीसी वाले का थर्टी फोर परसेंटाइल, बीसी और ईडब्ल्यूएस वाले का थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंटाइल और फोर्टी परसेंटाइल है वो जनरल कैंडिडेट का। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आगे काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है तो आगे आपको नोटिफाई किया जाएगा और जो भी लोग काउंसलिंग में जाएंगे उनके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होना चाहिए, साथ ही में उनके पास सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी होना चाहिए सारे सर्टिफिकेट का। आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट में नीट यूजी का स्कोर कार्ड है, आईडी प्रूफ आपके पास होना चाहिए, चाहे वो आधार कार्ड होना चाहिए या फिर ड्राइविंग लाइसेंस है। उसके बाद मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट, उसके बाद इंटरमीडिएट का दोनों होना चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, कास्ट एंड डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। उसके बाद में आपको एक एफिडेविट है वो बनवा के देना होगा कि आप इस समय में कहीं पे भी एडमिशन नहीं लिए हुए हैं। इसके अलावा आपका एकेडमिक में कोई गैप हुआ है तो आपको एक एफिडेविट है वो बनवा के देना होगा। चार आपके पास कलर फोटोग्राफ्स होना चाहिए। उसके बाद दस हज़ार रुपये का एक डिमांड ड्राफ्ट है वो आपके पास होना चाहिए। ये डिमांड ड्राफ्ट IGIMS Patna के डायरेक्टर के फेवर में होना चाहिए, ये नॉन रिफंडेबल होगा। दोस्तों अगर आप सीट अलॉटमेंट करवाते हैं तो आपको ये डिमांड ड्राफ्ट देना होगा। अब बिना डिमांड ड्राफ्ट का आपका सीट अलॉटमेंट है वो नहीं किया जाएगा। उसके काउंसलिंग का फॉर्म फिल किया हुआ आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट है वो आपको लेकर के जाने हैं, ओरिजिनल और फोटोकॉपी, उस पर आपको साइन करके सेल्फ अटेस्ट कर देना है। दोस्तों इसके अलावा आपको किसी तरह का कोई डाउट है और आप या फिर आपका डॉक्यूमेंट डिफिशियंट है तो आप डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट करने के लिए आप ऑफिस में कांटेक्ट कर सकते हैं। वो आप अठारह नौ दो हज़ार तेईस को कांटेक्ट कर सकते हैं दस बजे से चार बजे के बीच में। फिलहाल जिनका भी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में बुलाया गया है वो सारे लोग जाएं, काउंसलिंग अपना करवाएं और जिन्हें नॉट एलिजिबल लिखा गया है उनको थोड़े दिन इंतजार करें, जब काउंसलिंग फर्स्ट राउंड की हो जाएगी तो फिर से नोटिफिकेशन है वो जारी किया जाएगा सेकेंड राउंड काउंसलिंग के लिए। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और किसी भी तरह का कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आप जरूर कमेंट करें। Thank you.